Welcome to GK Funda 24 into seven. आज है 2 November 2022 और आज हम जानेंगे महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स, वस्तुनिष्ठ प्रश्न और उत्तर जो किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इसलिए हर रोज एक बार जरूर पढ़ें ताकि आप दुनिया के बड़े खबरों से अपडेट रहें। आज के प्रश्नोत्तरी PDF LINK डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, किस देश ने हाल ही में समलैंगिक जोड़ों के लिए एक साझेदारी प्रमाणपत्र योजना शुरू की है? आपके लिए ऑप्शन है ए जापान, बी चीन, सी भारत, डी उत्तर कोरिया। सही उत्तर है ऑप्शन ए जापान। पहली बार जापान में कुछ सार्वजनिक सेवाओं के लिए समलैंगिक जोड़ों को विवाहित जोड़ों के रूप में माना जा सकता है। इसके लिए जापान ने हाल ही में इन जोड़ों के लिए एक साझेदारी प्रमाणपत्र योजना शुरू कर दी है। दूसरा प्रश्न है हमारा, किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा Pandu lipi granthalay बनाया जा रहा है? ऑप्शन है A Maharashtra, B Kerala, C Gujarat, D Assam. सही उत्तर है ऑप्शन सी गुजरात। मानविकी, व्याकरण, विज्ञान, धर्म, संस्कृति, अध्यात्म आदि विषयों से जुड़ी प्राचीन पांडुलिपियों के संकलन और संरक्षण का कार्य गुजरात राज्य में शंखेश्वर के श्रुतितीर्थ प्राच्य विद्यापीठ में किया जा रहा है, जिसमें 100 करोड़ रुपए से अधिक की लागत आने का अनुमान है। प्रश्न तीन, हाल ही में किसने रक्षा मंत्रालय में सचिव का कार्यभार का संभाला? A Pawan Singh, B Giridhar Aramane, C Amit Thakur, D Gaurav Aramane. सही उत्तर है option B Giridhar Aramane. Shri Aramane ji doctor Ajay Kumar के स्थान इस पद की जगह लेंगे। प्रश्न चार, रूस ने यूक्रेन के साथ किस निर्यात के समझौते को निलंबित कर दिया है? ए तेल निर्यात, बी अनाज निर्यात, सी जल निर्यात, डी पेट्रोल निर्यात। सही उत्तर है ऑप्शन बी अनाज निर्यात। यूक्रेन से रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने अनाज निर्यात करने वाले जहाजों को सुरक्षित मार्ग देने वाले समझौते को हाल ही में निलंबित कर दिया है, परंतु इसे समाप्त नहीं किया गया है। प्रश्न पाँच, राष्ट्रपति Dropadi Murmu जल संरक्षण के एक नवंबर से पाँच दिन तक किस किस वीक का उद्घाटन किया? A India oil week, B India singer week, C India water week, D India education week. सही उत्तर है option C India water week. राष्ट्रपति मुर्मू ने 1 नवंबर 2022 को 5 दिन तक चलने वाले सातवें इंडिया वाटर वीक का उद्घाटन किया और कहा कि इसके आयोजन में विश्व भर के विशेषज्ञ जल जैसे समसामयिक मुद्दे पर चर्चा करेंगे और इसके संरक्षण के उपाय सुझाएंगे। प्रश्न छह, किस राज्य के Samudri matsya vivhag ने हाल ही में मत्स्याखेट पर सात माह तक प्रतिबंध लगाया? A Ranchi, B Arunachal Pradesh, C Chennai, D Odisha. सही उत्तर है ऑप्शन डी ओडिशा। ओडिशा राज्य के Samudri matsya vivhag ने हाल ही में गहिरमाथा समुद्री अभ्यारण्य में सात महीनों तक मछली पकड़ने पर प्रतिबंध लगाया, जिससे लुप्तप्राय ओलिव रिडले समुद्री कछुए को अंडे देने के लिए उनके वार्षिक प्रवास को सुरक्षा प्रदान की जा सके। प्रश्न सात। हाल ही में किसने ने केंद्रीय कोयला मंत्रालय में कोयला सचिव के पद पर नियुक्त हुए? A Ajay Lal Meena, B Deepak Lal Meena, C Amrit Lal Meena, D Krishna Lal Meena. सही उत्तर है ऑप्शन सी Amrit Lal mina. केंद्रीय कोयला मंत्रालय में Amrit Lal mina ने हाल ही में कोयला सचिव का पदभार संभाल लिया है। प्रश्न आठ। 2 November को किस धर्म के लोग आत्माओं का दिवस All Souls’ Day के रूप में मानते हैं? A Hindu, B Punjabi, C Isai, D Muslim. सही उत्तर है ऑप्शन सी ईसाई। विश्व भर में ईसाई धर्म में 2 November को बेहद महत्वपूर्ण माना जाता है। इस दिन ईसाई धर्म के व्यक्ति इस दिन को आत्माओं का दिवस मनाते हैं, जिसे All Souls’ Day के नाम से जाना जाता है। इस दिन ईसाई धर्म के व्यक्ति अपने परिजनों, मित्रों की आत्माओं को प्यार और सम्मान से याद करते हैं। प्रश्न नौ। देश में देश के Steel men के नाम से किस मशहूर व्यक्ति का पचासी वर्ष की आयु में निधन हो गया? A Deepak Parekh, B Irina Vittal, C U K Sinha, D Jamshed J Irani. सही उत्तर है option D Jamshed J Irani. वर्ष 1968 में Jamshed J Irani Tata iron and steel company, अब टाटा स्टील, में जुड़ने के लिए भारत देश आए थे। उन्होंने टाटा समूह की कई कंपनियों के निदेशक के रूप में भी काम किया था। इस वीडियो में बताए गए सभी जानकारी का एक PDF बनाए गए हैं। उस PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे ही GK एंड करंट अफेयर्स, महत्वपूर्ण सामान्य ज्ञान, प्रश्नोत्तरी जानने के लिए GK फंडा चौबीस गुणा सात YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नए महत्वपूर्ण सामान्य ज्ञान प्रश्नोत्तरी के साथ, तब तक आपसे विदा लेने के लिए इजाजत दीजिए। धन्यवाद।